दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले ही बता देती हूँ कि ये कहानी किसी की फरमाइश पर लिखी गई है और ये कहानी उन्हीं के जीवन के दर्द भरे पन्ने के एक छोटे से अंश से प्रेरित है। तो कृपया संदेह न करें कि क्या सच में ऐसी माँ होती है, क्योंकि कलयुग में हर तरह के लोग होते हैं। तो चलिए कहानी शुरू करती हूँ। आरती अपनी पाँच वर्षीय बेटी पीहू को खाना खिला रही थी। तभी उसकी माँ बाहर आंगन में खड़ी होकर चिल्लाते हुए कहने लगी, देखो आरती, अब तुम्हें यहाँ रहने की जरूरत नहीं है। मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया। आज के आज अपना सामान पैक करो और यहाँ से निकल जाओ। आरती सन्न सी रह गई। तब तक उसकी माँ मोहल्ले के बीच में जाकर खड़ी हो गई थी। आरती अपनी माँ के पास गई और कहने लगी, माँ, क्या हुआ? तुम चिल्ला क्यों रही हो? उसकी माँ गोमती जी गुस्से में कहने लगी, देखो, मैंने तुम्हें यहाँ पर अपने साथ मिलजुल कर रहने के लिए बुलाया था, लेकिन तुम तो यहाँ आकर मेरे सिर पर तांडव कर रही हो। आरती हैरान रह गई कि माँ यह सब क्या कह रही है। तभी गांव के कुछ लोग भी आकर वहां पर इकट्ठा हो गए और वो कहने लगे, अरे आपकी बेटी आपका साथ देने के लिए आई थी तो आप उसे वापस जाने के लिए क्यों कह रही हैं? गोमती जी गुस्से में बोली, मेरी बेटी संपत्ति के लिए मुझे परेशान कर रही है, इसलिए इसे यहाँ से भगा रही हूँ। गोमती जी की बात सुनकर आरती स्तब्ध रह गई और रोते हुए कहने लगी, मैंने सोचा था कि मेरी बेटी मेरे साथ रहने के लिए आएगी तो मुझे सहारा मिल जाएगा। मैं तो दो महीने से इसे बिठाकर भी खिला रही हूँ, लेकिन यह मुझे बार बार कहती है कि अपनी सारी संपत्ति मेरे नाम कर दो। मैं संपत्ति इसके नाम कर दूंगी और यह मेरे साथ गलत व्यवहार करने लगे तो मेरा क्या होगा? आरती की आंखों से आंसू बहने लगे। वो रुंधे गले से बोली, माँ, तुम इतना बड़ा झूठ क्यों बोल रही हो? बोलते बोलते वह बिलख बिलख कर रोने लगी। उसकी माँ गुस्से में चिल्लाते हुए बोली, मैं कोई झूठ नहीं बोल रही हूँ, बल्कि तुझे ही इतने लोगों के सामने यह बात स्वीकार करने में शर्मिंदगी महसूस हो रही है, इसलिए तू मुझे झूठी बता रही है। मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, यहाँ से चली जा। अब मैं यहाँ पर नहीं रहूंगी। मेरी बहनों ने और भैया भाभी ने तो पहले ही कह दिया था कि तू इतनी नालायक है, तू मेरी जिम्मेदारी नहीं उठा पाएगी और ना ही मुझे संभाल पाएगी। सच कहते थे वह लोग, तू तो बिल्कुल नालायक निकली। तूने तो आते ही मेरी संपत्ति पर नज़र रखना शुरू कर दिया। तभी मैं सोचूं कि तू शहर में इतनी सारी सुख सुविधा छोड़कर मेरे पास क्यों आना चाहती है। भैया तो तुझे उसी वक्त पहचान गए थे जिस दिन तूने लव मैरिज की थी, इसलिए तो तेरे मामा ने तुझसे सारे रिश्ते खत्म कर लिए थे। वह तो मैं ही पागल थी जो तुझसे आज तक बातचीत करती रही, लेकिन तेरी नज़र तो मेरी संपत्ति पर थी। आरती सन्न रह गई, क्योंकि वह केवल अपनी माँ का ध्यान रखने के लिए शहर से अपना फ्लैट और सारी सुख सुविधाओं को छोड़कर गांव आई थी। उसका पति रोज दो घंटे का सफर तय करके शहर काम करने जाता था। वो खुद गांव में हजार तरह के समझौते करके सिर्फ माँ के लिए रह रही थी, क्योंकि माँ ने उसे कहा था कि उन्हें शहर में उसके फ्लैट में रहने में घुटन महसूस होगी। जिस माँ के लिए उसने इतने त्याग किए, वही माँ आज उस पर झूठा आरोप लगा रही थी कि वह धन संपत्ति के लालच में उनके पास आई है। आरती बिलखते हुए बोली, मैं सब समझ गई माँ, पापा के गुजरने के बाद तुम्हें अपने मायके में रहने का मन था, लेकिन मामा मामी तुमसे यह कह रहे थे कि तुम्हारे पति के गुजरने के बाद जब तुम्हारी बेटी तुम्हारे पास आकर रहने को तैयार ही है तो तुम्हें मायके आने की क्या ज़रूरत है। तुम अपनी बेटी के साथ आराम से बुढ़ापे के दिन बिताओ। तो अगर मैं यहाँ आकर तुम्हारे साथ रह रही थी तो तुम्हें अपने मायके में हमेशा के लिए रहने का मौका नहीं मिलता ना, इसलिए अब तुम मुझे नालायक नहीं बनाओगी तो उन लोगों के पास रहने के लिए कैसे जाओगी? माँ, तुमने मुझे बदनाम कर दिया, मुझ पर झूठा आरोप लगाया, अपने स्वार्थ के लिए मुझे रुलाया है। तुमने अपने मायके के मुंह में मेरा मायका खत्म किया है, तुम्हें मेरी हाय लगेगी। इतना कहकर वह रोते हुए अपने कमरे में गई और खुद का सारा सामान पैक करने लगी। उसने तुरंत ही अपने पति आरव को फ़ोन लगाया और कहने लगी कि तुम जल्दी यहाँ आ जाओ, अब मुझे अपने घर जाना है। उसकी पाँच वर्षीय बेटी भी माँ को रोते हुए देखकर रोने लगी थी। उस मासूम के आंसू भी गोमती जी का दिल नहीं पिघला पाए। वह पत्थर की मूरत की तरह खड़ी होकर सब कुछ देख रही थी। थोड़ी देर में आरव घर आ गया। आरती ने रोते रोते उसे सारी बातें बताई तो आरव का खून भी खौल उठा, लेकिन लिहाज के कारण वह कुछ नहीं बोला और सब कुछ वक्त के हाथों में छोड़कर वह अपनी पत्नी और बेटी के साथ वहां से चला गया। फिर आरती की विधवा माँ जब अपने मायके रहने के लिए पहुंची तो शुरुआत में तो किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन एक सप्ताह के बाद गोमती जी के भैया ने उन्हें अपने पास बुलाया और कहने लगे, देखो गोमती, तुम दोनों माँ बेटी के बीच में कुछ मतभेद हुआ है तो उसे सुलझा लो और तुम अपनी बेटी के साथ ही रहो। इस तरह तुम मायके में कब तक पड़ी रहोगी? गोमती जी रोते हुए कहने लगी, भैया आप सही कहते थे, आरती बहुत स्वार्थी है। एक तो उसने लव मैरिज की, फिर भी हमने उसे अपनाया, लेकिन पापा के गुजरते ही उसकी नज़र मेरी संपत्ति पर पड़ गई। वह बहुत लालची है। आरती का पति भी बहुत लालची है। मुझे अब उन लोगों के साथ नहीं रहना है। मेरे पास मेरा घर चलाने के रुपए तो है भैया, लेकिन मुझे आप लोगों के साथ ही रहना है। बुढ़ापे में कभी तबीयत खराब होगी या मुझे कुछ हो ही गया तो मैं आप लोगों के साथ ही रहना चाहती हूँ। गोमती जी की बात सुनकर मजबूरन उनके भैया ने उन्हें अपने घर में रहने के लिए कह दिया, लेकिन गोमती जी की भाभी हमेशा उन्हें ताने मारती रहती थी। गोमती जी अपने घर में मालकिन बनकर रहती थी, लेकिन मायके में वह बस एक अनचाहे मेहमान की तरह रह गई थी। ना तो उन्हें अपनी पसंद का खाना मिल रहा था, ना ही वह अपनी मर्जी से कहीं बाहर घूमने के लिए जा सकती थी, क्योंकि बाहर निकलते ही उनके भैया का कठोर अनुशासन सामने आकर खड़ा हो जाता था। मायके में भैया भाभी के बच्चे अपना मनपसंद टीवी प्रोग्राम देखते रहते थे, तो टीवी पर वह अपना सीरियल भी नहीं देख पाती थी। अब उन्हें वहाँ भी घुटन सी महसूस होने लगी थी। पहले तो वह सोचती थी कि जब मैं मायके जाती हूँ तो वहाँ मेरा कितना आदर सत्कार होता है, तो मैं हमेशा के लिए मायके में रह जाऊँगी तो हमेशा मेरे लिए वैसा ही माहौल रह जाएगा। लेकिन अब उन्हें एहसास होने लगा था कि अपना घर और अपनी गृहस्थी अपनी ही होती है और जहाँ मेहमान बनकर जाते हैं वहाँ पर तो आवभगत होती है, लेकिन वह सब कुछ दिनों के लिए होता है। यदि हम स्थायी रूप से कहीं पर भी रहने के बारे में सोचते हैं तो वहाँ पर हमें बहुत सारे समझौते करने पड़ते हैं।
अब तो गोमती जी चिढ़कर अपनी भाभी को पलट कर कभी कभी जवाब दे देती थी और अपने हिसाब से कोई काम करने के लिए कहती थी तो उनकी भाभी गुस्से में कहने लगती थी कि अपना घर तो छोड़कर मेरे सिर पर आकर बैठ गई हो और यहाँ पर अपना हुक्म चलाने की कोशिश कर रही हो, जाओ अपने घर पर ही चली जाओ तो वही तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा, तुम आराम से अपने घर पर रहो। इस बात पर दोनों में बहस हो जाती थी और घर में तनाव का माहौल बन जाता था। आखिरकार जब घर में रोज किचकिच होने लगी तो गोमती जी के भैया ने उन्हें अपने पास बुलाया और कहने लगे, देखो गोमती, तुम एक काम करो, तुम अपने घर चली जाओ, जब तक तुम स्वस्थ हो तब तक अपने दम पर अपनी ज़िंदगी जी सकती हो। वहाँ पर तुम अपने हिसाब का बनाओ खाओ, टीवी देखो, घूमने जाओ, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा। तुमने कहा था ना कि तुम्हारे पास तुम्हारा खर्च उठाने के रुपए हैं, तो उन रुपयों का इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जियो, बस हमारा पीछा छोड़ दो। इतना कहकर उनके भैया ने हाथ जोड़ लिए तो अब गोमती जी की आंखों से आंसू बह निकले। इतना अपमानित होने के बाद अब उन्हें मायके में रहने की इच्छा नहीं हो रही थी। सामान पैक करके जब वो मायके की दहलीज पार कर रही थी तभी उनके कानों में अपनी बेटी के शब्द गूंजने लगे कि माँ, अपने मायके के मुंह में तुमने मुझ पर झूठा आरोप लगाया है, मेरा मायका खत्म किया है, तुम्हें मेरी हाय लगेगी। गोमती जी की आंखों से आंसू बहने लगे। कितना षड्यंत्र रचकर उन्होंने अपनी बेटी को खुद से दूर भगाया था ताकि वह सुकून से अपने मायके में आकर रह सके, लेकिन आज उनका मायका भी खत्म हो गया था। रोते धोते वो अपने घर पहुंच गई। अब उन्हें अकेले इतने बड़े घर में अच्छा नहीं लग रहा था। अब उनका मन पश्चाताप से भरने लगा था। ना तो उन्हें टीवी देखने की इच्छा हो रही थी और ना ही कुछ बनाने खाने की इच्छा हो रही थी। उन्होंने कांपते हाथों से अपनी बेटी को फ़ोन लगाया और रोते हुए कहने लगी, बेटी तूने सच कहा था, मैंने तेरा मायका खत्म किया और आज मेरा मायका खत्म हो गया। इतना कहकर वह फूट फूट कर रोने लगी और उन्होंने सारी बातें अपनी बेटी को बता दी। आरती चुपचाप उनकी बातें सुनते रही और इसने बिना कोई जवाब दिए चुपचाप फ़ोन काट दिया। फ़ोन काटते ही आरती फूट फूट कर रो पड़ी, क्योंकि मायका खत्म होने का दर्द क्या होता है यह वो अच्छे से जान चुकी थी। लेकिन अब पलट कर वह वापस न माँ के साथ रहना चाहती थी और ना ही माँ को अपने साथ लाकर रखना चाहती थी, क्योंकि उसे डर था कि कहीं भविष्य में फिर से उसकी माँ उस पर कोई झूठा आरोप लगाकर उसे बदनाम न कर दे। और एक बार धोखा खाने के बाद वह दोबारा माँ पर यकीन नहीं कर सकती थी। गोमती जी अब अकेले ही अपनी ज़िंदगी जीने के लिए विवश थी। जब उनकी तबीयत खराब हो जाती थी तो उन्हें डर लगने लगता था कि कहीं अगर मैं मर गई तो मुझे देखने वाला भी कोई नहीं होगा। और हुआ भी कुछ ऐसा ही। एक रात गोमती जी स्वर्ग सिधार गई। दो दिनों तक कोई उन्हें पूछने वाला नहीं था। आखिरकार जब दूध वाले को थोड़ा शक हुआ तो पड़ोसियों की मदद से दरवाज़ा तोड़वाया गया और पुलिस को बुलवाया गया। तब जाकर पता चला कि गोमती जी स्वर्ग सिधार गई हैं। गांव वालों ने ही मिलकर गोमती जी का अंतिम संस्कार किया। आरती को माँ से ऐसी चोट मिली थी कि वह पलट कर गांव भी नहीं आ सकती थी, क्योंकि पूरे गांव में माँ ने तो उसे बदनाम कर दिया था कि वह धन संपत्ति की लालची है। तो गोमती जी का घर ऐसे ही बेकार पड़ा हुआ खंडहर में तब्दील हो रहा था। गोमती जी ने अपने मायके के मोह में अपनी बेटी का मायका खत्म किया। जिस संपत्ति पर उन्हें गुरूर था वह संपत्ति ऐसे ही बेकार पड़ी पड़ी उनके रिश्तों की तरह खत्म होने के कगार पर खड़ी थी और बैंक अकाउंट में नॉमिनी उन्होंने अपने भैया को बनाया था, लेकिन मायके में बुरा व्यवहार मिलने पर उन्होंने इस बारे में किसी को कुछ बताया नहीं, तो बैंक के रुपए भी किसी के काम नहीं आए।
दोस्तों, मायके से रिश्ते जोड़ कर रखना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन उसके चक्कर में अपने नए रिश्तों और आने वाली पीढ़ी को नज़रअंदाज करना कहाँ तक सही है। गोमती जी ने अपने मायके में रहने के लिए अपनी बेटी का मायका खत्म कर दिया। ऐसी स्वार्थी माँ यह भूल गई कि जब वह अपनी बेटी की नहीं हुई तो उसके मायके वाले उस घर की बेटी के कैसे हो सकते हैं। और वो कहते हैं ना कि जो इंसान दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है खुद भी उसी गड्ढे में गिरता है। तो गोमती जी के साथ भी ऐसा ही हुआ था। जब तक उन्हें यह बात समझ में आई तब तक वो अपने जीवन के अनमोल रिश्ते को खो चुकी थी। उन्हें तो अपनी बेटी पर गर्व होना चाहिए था, जो उनकी देखभाल करने के लिए अपना बसा बसाया संसार छोड़कर उनके साथ गांव में रहने के लिए आ गई थी, लेकिन उन्होंने अपनी बेटी को बदनाम किया और अंततः उनके हाथ भी अकेलापन ही आया था। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने रिश्तों को संभाल कर रखने की कोशिश ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।